प्रिय विद्यार्थियों, मैं सुबुद्धि सिंह कसाना, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान, स्वर्गीय राजेश पायलट राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय बांदीकुई। आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे, संविधान में संशोधन की प्रक्रिया। भारतीय संविधान में किस तरह से संशोधन किया जाता है, इस विषय पर विस्तार से चर्चा करेंगे। संविधान में संशोधन प्रणाली की सरलता एवं जटिलता के आधार पर संविधान को नम्य या अनम्य के रूप में विभाजित किया जाता है। संघात्मक संविधान प्राय अनम्य होते हैं क्योंकि उनमें संशोधन की प्रक्रिया अत्यंत जटिल होती है, जबकि एकात्मक संविधानों में संशोधन की प्रक्रिया सुपरिवर्तित परिवर्तनशील होने से नम्य माने जाते हैं वे। भारतीय संविधान में संशोधन की एक अनूठी प्रणाली को अपना, अपनाया गया है। भारतीय संविधान अपनी अनोखी संशोधन प्रणाली के कारण ही नम्यता और अनम्यता का सामंजस्य उपस्थित करता है। भारतीय संविधान निर्माताओं ने संविधान संशोधन की प्रकृति को सुगम्य एवं भारतीय परिस्थितियों के अनुकूल बनाया है। सामान्यतः लिखित संविधान में संशोधन की जटिल प्रक्रिया अपनाई जाती है। अमेरिका संविधान कठोर संविधान का उदाहरण है। ब्रिटेन में संविधान संशोधन की प्रक्रिया सामान्य कानूनी प्रक्रिया के कारण सरल है। भारत में दोनों प्रणालियों के बीच का मार्ग अपनाया गया है, अर्थात संविधान का कुछ भाग साधारण प्रक्रिया के द्वारा संशोधित किया जा सकता है, जबकि कुछ के लिए विशिष्ट बहुमत या कुछ के लिए राज्य विधानसभाओं की स्वीकृति या सहमति आवश्यक है। भारतीय संविधान निर्माताओं ने अनम्यता के साथ साथ आवश्यकता अनुसार नम्यता को भी स्थान देकर सूझबूझ का कार्य किया है। प्रोफेसर के सी वियर ने अपनी पुस्तक मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशन में भारतीय संविधान को अनम्यता और नम्यता के बीच का संतुलित मार्ग ग्रहण करने वाला संविधान बताया। डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार उनके कथन, मैं अनुभव करता हूँ कि संविधान व्यवहारिक है, लचीला है और इसमें शांति काल और युद्ध काल में देश की एकता बनाए रखने की सामर्थ्य है। अब हम देखेंगे संशोधन की प्रक्रिया। भारत के संविधान के अध्याय 20 में, जिसका शीर्षक है संविधान का संशोधन, इस अध्याय में उल्लेखित अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन का उपबंध है। इस भाग में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ एकमात्र अनुच्छेद है। इस कारण उच्चतम न्यायालय ने सदैव ही इस अनुच्छेद को संशोधन के विषय पर अपने आप में एक पूर्ण संहिता माना है। संशोधन प्रक्रिया की दृष्टि से भारत में संविधान के अनुच्छेदों को तीन श्रेणियों में विभक्त किया जा सकता है। तीनों श्रेणियों के लिए भिन्न-भिन्न संशोधन प्रक्रिया अपनाई गई है, जो इस प्रकार है।
साधारण बहुमत द्वारा संशोधन। पहला साधारण बहुमत द्वारा संशोधन, दूसरा विशेष बहुमत द्वारा संशोधन और तीसरा विशेष बहुमत तथा राज्यों के अनुमोदन से संविधान संशोधन। सबसे पहले हम देखेंगे साधारण बहुमत द्वारा संशोधन। संविधान में कुछ अनुच्छेद ऐसे हैं जिन्हें संसद के दोनों सदनों में साधारण बहुमत से संशोधित किया जा सकता है। इस श्रेणी में अनुच्छेद दो, तीन, चार, सौ, एक सौ छः, एक सौ आठ, एक सौ चौबीस वन, एक सौ उनहत्तर, दो सौ चालीस, तीन सौ सत्ताईस, अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस को शामिल किया जा सकता है। इस संशोधन प्रणाली के माध्यम से नागरिकता संबंधी युक्ताओं, राज्यों में विधानमंडल के उच्च सदन की समाप्ति, राज्यों में विधानमंडल के उच्च सदन का निर्माण, उच्चतम उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन तथा नए राज्यों के निर्माण, किसी राज्य के क्षेत्र में, राज्य क्षेत्र में परिवर्तन, उसे घटाना या बढ़ाना, किसी राज्य की सीमा में परिवर्तन करना या किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करना आदि संशोधन किया जा सकता है। ऐसा संशोधन करने के लिए कोई विधेयक संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है और एक सदन द्वारा पारित किए जाने पर उस विधेयक को दूसरे सदन को भेजा जाता है। दूसरे सदन द्वारा विधेयक को पारित करने पर उसे राष्ट्रपति की अनुमति के लिए भेजा जाता है और राष्ट्रपति द्वारा अनुमति प्राप्त कर लेने पर विधेयक अधिनियम के रूप में प्रवृत्त हो जाता है। दूसरा है विशेष बहुमत द्वारा संशोधन। पहला हमने साधारण कानून निर्माण की प्रक्रिया के तहत संविधान संशोधन देखा। जिस तरह से हम एक कानून, हमारी संसद जिस तरह साधारण बहुमत से कानून बनाती है, उसी भांति वह संविधान में संशोधन कर सकती है। दूसरा है विशेष बहुमत द्वारा संशोधन। संसद के विशेष बहुमत द्वारा प्राप्त की जाने वाले संवैधानिक परिवर्तन को संविधान संशोधन कहा जाता है। इस प्रकार संविधान संशोधन करने के लिए किसी विधेयक को सदन द्वारा विशेष बहुमत से पारित किया जाना चाहिए। विशेष बहुमत से पारित किए गए विधेयक को दूसरे सदन को भेजा जाता है। जब दूसरा सदन भी विशेष बहुमत से विधेयक को पारित कर दे, तब उसे राष्ट्रपति की सम्मति के लिए भेजा जाता है और राष्ट्रपति की सम्मति प्राप्त करने पर विधेयक अधिनियम के रूप में प्रवर्त, प्रवर्तित हो जाता है। विशेष बहुमत का तात्पर्य ऐसे बहुमत से है जो सदन की कुल सदस्य संख्या के 50 प्रतिशत या मत तथा मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई से कम न हो। लेकिन कभी-कभी यह प्रश्न उत्पन्न होता है कि जब उपस्थित सदस्यों और मतदान में भाग लेने वाले सदस्यों की संख्या समान न हो तो किसका दो तिहाई माना जाए। लोकसभा अध्यक्ष द्वारा इस संबंध में यह निर्णय दिया जा गया है कि उपस्थित सदस्यों का दो तिहाई बहुमत युक्ति युक्त होना चाहिए।
विशेष बहुमत का चरण संसद में वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में संविधान संशोधन प्रस्तुत करने के दौरान ये प्रश्न उठाया गया था कि विशेष बहुमत की आवश्यकता तब होती है जब इस पर अंतिम बार मतदान किया जाता है या विधेयक को पारित करते समय प्रत्येक चरण पर विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। उक्त प्रश्न पर तत्कालीन लोकसभा अध्यक्ष ने भारत के महान न्यायवादी से विचार विमर्श के बाद निर्णय दिया ताकि संविधान संशोधन विधेयक को पारित करने के लिए प्रत्येक चरण पर विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार तभी से ये माना जाता है कि संविधान संशोधन पेश करने के लिए उपस्थित तथा मतदान में भाग लेने वाले सदस्यों का दो तिहाई बहुमत सदन की कुल सदस्य संख्या के पचास प्रतिशत अथवा आधे से कम नहीं होना चाहिए। उदाहरण उन्नीस सौ चौंसठ में सत्रहवां संविधान संशोधन अधिनियम संशोधन विधेयक, उन्नीस सौ उनहत्तर में बाईसवां संविधान संशोधन विधेयक, उन्नीस सौ उन्यासी में छियालीसवां संविधान संशोधन विधेयक और उन्नीस सौ निन्यासी में पंजाब में राष्ट्रपति शासन बढ़ाने के लिए से संबंधित पिचहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक इसलिए पेश नहीं किया जा सका था क्योंकि इन्हें पेश करने के लिए पचास प्रतिशत सदस्यों का समर्थन नहीं मिला था। अब देखते हैं हम तीसरा प्रकार का संशोधन, जिसे हम विशेष बहुमत या राज्यों के अनुमोदन से संविधान संशोधन। इस श्रेणी में संविधान के वे उपबंध आते हैं जो संघात्मक ढांचे से संबंधित है। इन उपबंधों में संशोधन करने के लिए संसद के प्रत्येक सदन के दो तिहाई बहुमत तथा कम से कम पचास प्रतिशत राज्यों के विधानमंडल का अनुसमर्थन आवश्यक है। निम्नलिखित विषय ऐसे हैं जिनमें उक्त प्रक्रिया के अनुसार संशोधन किया जा सकता है। राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित निर्वाचक मंडल या राष्ट्रपति की चुनावी प्रक्रिया, अनुच्छेद चौवन, अनुच्छेद पचपन। संघ तथा राज्यों की कार्यपालिका शक्तियों का विस्तार, जिसके अंतर्गत अनुच्छेद 73 और अनुच्छेद एक सौ बासठ। उच्चतम और उच्च न्यायालय के गठन तथा क्षेत्राधिकार, जिसके अंतर्गत अनुच्छेद दो सौ इकतालीस भाग पाँच का अध्याय चार, भाग छह का अध्याय पाँच। संघ और राज्यों की विधायी शक्तियों के बीच में शक्तियों का वितरण, जो भाग ग्यारह का अध्याय एक है। सातवीं सूची में वर्णित सूचियों की प्रविष्टि, संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व, अनुच्छेद 80, अनुच्छेद इक्यासी और चौथी अनुसूची, संविधान संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। उक्त संशोधन प्रणाली प्रथम दो संशोधन प्रणालियों की अपेक्षा कठोर है। इसकी कठोरता का कारण संविधान निर्माता ये चाहते थे कि संघात्मक व्यवस्था से संबंधित प्रावधानों में परिवर्तन करते समय केंद्र और राज्यों दोनों की सहमति प्राप्त की जाए। भारत में संघीय स्वरूप को अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए संविधान की यह कठोर प्रणाली निर्धारित की गई।
इस प्रकार भारतीय संविधान में संशोधन की तीन प्रक्रियाएँ हैं, जिसके अंतर्गत अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत विशेष बहुमत द्वारा संशोधन, विशेष बहुमत और राज्यों के अनुमोदन में संविधान संशोधन की प्रक्रिया सम्मिलित है। तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत ये दो प्रक्रिया है और एक तीसरी साधारण बहुमत वाली प्रक्रिया है। अब हम देखेंगे संविधान संशोधन प्रणाली की सामान्य विशेषता देखते हैं। संसद को संशोधन की शक्ति प्राप्त है। पहली विशेषता हम देखते हैं, भारतीय संसद को संविधान में संशोधन की शक्ति हासिल है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में अधिक संशोधन प्रक्रिया के अधीन संसद को संशोधन की शक्तियाँ प्रदान की गई है, किंतु संविधान में संशोधन की संसद की शक्ति असीमित और अमर्यादित नहीं है। किंतु संसद ऐसा कोई संशोधन नहीं कर सकती जिससे संविधान के मूल ढांचे को चोट पहुँचती हो। इस प्रकार संविधान की सर्वोच्चता को स्वीकार करते हुए यह स्पष्ट किया गया है कि संसद संविधान की सीमाओं के अंतर्गत ही कार्य कर सकती है। दूसरी हम विशेषता देखते हैं संशोधन की, राष्ट्रपति अनुमति देने के लिए आबद्ध कर है। संविधान संशोधन विधेयक तभी पारित माना जाता है जब उस पर राष्ट्रपति की स्वीकृति मिल जाए। संविधान के चौबीसवें संविधान संशोधन के अनुसार राष्ट्रपति संसद द्वारा पारित किसी भी संशोधन विधेयक पर अनुमति देने से इनकार नहीं कर सकता। राष्ट्रपति के संबंध में वीटो का अधिकार नहीं प्राप्त है। तीसरा, संघात्मक व्यवस्था का अनुसरण किया गया संशोधन प्रक्रिया में। भारतीय, भारत में संविधान संशोधन में राज्यों की भूमिका अल्प है। संविधान संशोधन विधेयक संसद के किसी भी सदन में प्रस्तावित किए जा सकते हैं। केवल राज्य में दूसरे सदन के निर्माण या अंत के लिए संविधान संशोधन प्रस्ताव राज्य विधानसभाओं द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है। संविधान संशोधन में राज्य की भागीदारी सीमित है, किंतु संघात्मक व्यवस्था की सुदृढ़ता को ध्यान में रखते हुए संशोधन प्रक्रिया का निर्धारण इस प्रकार किया गया है कि जिसमें राज्यों में असंतोष न हो। संघात्मक व्यवस्था से संबंधित प्रावधानों में राज्यों की स्वीकृति का प्रावधान रखा गया है। संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं है। संविधान संशोधन विधेयक के लिए संसद के दोनों सदनों में मतभेद होने की स्थिति में संयुक्त बैठक का कोई भी प्रावधान नहीं है। अगली विशेषता, जनमत संग्रह की व्यवस्था नहीं है संशोधन के लिए। भारत में संविधान संशोधन की व्यवस्था में जनता की भागीदारी नहीं होती है। लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में संविधान संशोधन विधेयक पर जनमत संग्रह की व्यवस्था होती है। स्विट्जरलैंड के संविधान में संशोधन के लिए जनमत संग्रह की व्यवस्था की गई है, किंतु भारतीय संविधान में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है। छठी विशेषता, नम्यता और अनम्यता का मिश्रण है। भारत के संविधान की संशोधन प्रणाली को कठोरता एवं लचीलेपन का समन्वय है। संविधान के कतिपय उपबंधों में सरलता से परिवर्तन किया जा सकता है, जबकि कतिपय उपबंधों में परिवर्तन करना सरल नहीं है। एम वी फाइली के अनुसार ऐसा कोई अन्य संघात्मक संविधान नहीं है जो नम्य और अनम्य दोनों ही प्रकार की संशोधन प्रक्रिया का प्रयोग करे। विशेषता केवल भारतीय संविधान में ही है।
साथ ही संविधान संशोधन विधेयकों की प्रक्रिया सामान्य विधेयकों के अनुरूप ही है। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के उपबंधों के अधीन रहते हुए संसद द्वारा संविधान संशोधन विधेयक उसी प्रकार पारित किए जाएँगे, जैसे सामान्य विधेयक, संविधान में संशोधन विधेयक या सामान्य विधेयकों की भांति किसी भी सदन के प्रारंभ किए जा सकते हैं। अन्य विधेयकों के समान ही संशोधित किए जा सकते हैं। इसके लिए केवल अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ द्वारा अपेक्षित बहुमत की अनिवार्यता है। इस बहुमत के अतिरिक्त वे किसी भी अन्य विधेयक के समान ही है, दोनों सदनों द्वारा पारित किए जाने चाहिए। अब हम देखेंगे मूल अधिकारों में संशोधन। संविधान में संशोधन की शक्ति संसद में निहित है और भारतीय संसद संविधान के किसी भी भाग के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत परिवर्तन कर सकती है। संविधान के भाग तीन में मूल अधिकारों को वर्णित किया गया है। मूल अधिकारों का संशोधन किया जा सकता है या नहीं, इस संबंध में संविधान में कोई प्रावधान नहीं है। संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया स्वयं संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में निहित की गई है, किंतु ये विवाद इस पद प्रश्न है कि मूल अधिकारों के संशोधन के लिए अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में विहित प्रक्रिया का प्रयोग किया जा सकता है या नहीं। संविधान के अनुच्छेद तेरह टू में ये प्रावधान किया गया कि राज्य ऐसी कोई विधि नहीं बनाएगा जो मूल अधिकारों को न्यून करती हो या उनको छीनती हो। इस प्रावधान से संविधान निर्माताओं का यही मंतव्य प्रकट होता है कि मूल अधिकारों में संशोधन कर उसमें कम नहीं किया जाए, अर्थात संशोधन करके मूल अधिकारों में वृद्धि की जा सकती है, कमी नहीं की जा सकती। संविधान के अनुच्छेद भाग तीन, अनुच्छेद तेरह में वर्णित विधि शब्द के अंतर्गत केवल वही विधियाँ आती हैं जो सामान्य विधायी शक्तियों के प्रयोग द्वारा बनाई जाती हैं या संविधान संशोधन विधियाँ। इस प्रश्न को लेकर समय समय पर संसद के मूल अधिकार संशोधन संबंधी विवाद उपस्थित हुए। सर्वप्रथम संकरी बनाम, संकरी प्रसाद बनाम भारत संघ के मामले में यह प्रश्न उठाया गया कि संसद मूल अधिकारों को संशोधित कर सकती है या नहीं। इस मामले में न्यायालय ने निर्णय दिया कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में विहित प्रक्रिया के अनुसार संविधान का संशोधन विधि के अंतर्गत नहीं आता, इसलिए संसद संविधान में संशोधन कर सकती है। यही मत न्यायालय ने सज्जन सिंह बनाम राजस्थान राज्य के मामले में व्यक्त किया। न्यायालय ने स्पष्ट किया कि संविधान के संशोधन की शक्ति, जिनमें मूल अधिकार भी शामिल है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में निहित है। अनुच्छेद तेरह में प्रयुक्त विधि शब्द के अंतर्गत केवल वही विधियाँ आती हैं जो सामान्य विधायी शक्तियों के प्रयोग के द्वारा बनाई जाती हैं, न कि संवैधानिक संशोधन जो संविधायी शक्तियों के प्रयोग के द्वारा पारित किए जाते हैं। अतएव अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अधीन पारित संवैधानिक संशोधन संवैधानिक होंगे, भले ही वे मूल अधिकारों के विरुद्ध क्यों न हों। लेकिन उक्त मत में परिवर्तन करते हुए उच्चतम न्यायालय ने गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य में यह निर्णय दिया कि संसद को मूल अधिकारों में संशोधन की कोई शक्ति नहीं है। न्यायालय का निर्णय कि इस प्रकार था कि संसद को मूल अधिकारों में संशोधन करने की कोई शक्ति नहीं है।